जिंदगी की राह में कहीं खो गया है इंसान, मंजिल मिल जाएगी जरा खुद को तो पहचान। हौसलों को कर बुलंद, पूरे होंगे अरमान। ऊंचे हों विचार, मुश्किलों में हो मुस्कान। राजयोग के राज को जान, जिंदगी बने आसान, जिंदगी बने आसान, जिंदगी बने आसान।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे प्रोग्राम Zindgi bane asan में। दोस्तों, हमारी बहुत ही स्पेशल सीरीज चल रही है होलिस्टिक वेलबींग के ऊपर। हम जानेंगे कि किस तरह से हम अपनी हेल्थ, जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है दोस्तों, उसे कैसे बेहतर बनाया जाए। इसके बारे में जानने के लिए आज हमारे साथ है करमजीत बहन जी। आइए उनसे बातें करते हैं। Om Shanti, welcome to our show.
Om Shanti.
Sister, ये बहुत ही खूबसूरत सीरीज़ आप इंट्रोड्यूस कर रहे हैं हम हमारे साथ में, जिसमें हम जानेंगे कि किस तरह से अपने हेल्थ को ऑप्टिमम रखा जाए।
यस।
सबसे पहले जो सवाल आता है, हेल्थ है क्या?
कंप्लीट वेलनेस, हेल्थ को अगर हम डिफाइन करते हैं, इट मीन्स कंप्लीट वेलनेस। जैसे ही हमारे मन में हेल्थ का एक शब्द आता है तो अक्सर करके सभी के मन में आता है मीन्स फिजिकल हेल्थ।
राइट।
हम फिजिकल हेल्थ पर ही ज़्यादा जोर देते हैं और हर किसी के मन में एक छवि बन जाती है, फिजिकल एक्टिविटीज़, दौड़ना, कूदना, खेल कूद, एक्सरसाइजेज, योगा। लेकिन health is much more beyond that.
Okay.
तो हेल्थ को अगर हम कंप्लीट वेलनेस में, इसीलिए हमने कंसेप्ट लिया है होलिस्टिक वेलनेस या holistic wellbeing. Means holistic means as a whole.
जी।
तो हम एज अ होल कौन हैं, कैसे हैं और कंप्लीट वेलनेस किसे कहा जाएगा, वही हम आने वाली सीरीज़ में सारी बात करेंगे।
जी।
एंड हेल्थ को अगर हम कंप्लीटली देखें तो it involves mind, body and soul.
Okay.
जब तीनों ही ट्यून आपस में ट्यून में है, जब तीनों की ही कंप्लीट वेलनेस है, तभी हम उसे कह सकते हैं कि I am a healthy being. मान लीजिए कि मन तन से हम स्वस्थ हैं, लेकिन मन ही संतुष्ट नहीं है, मानसिक लेवल पर हम खुश नहीं हैं, मन से कंफ्यूज्ड, परेशान, टेंशन, चिंता, गम, कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स हैं। How can I say that I am completely healthy?
या
And मान लीजिए मन ठीक है, रिश्ते ठीक हैं, घर बार, धन, पैसा सब कुछ है, लेकिन तन स्वस्थ नहीं है, तब भी हम नहीं कह सकते I am completely healthy.
जी।
तो जब माइंड, बॉडी एंड सोल तीनों ही आपस का तालमेल कंप्लीट रहे, सामान्य सामंजस्य रहे तीनों में, उसे ही हम कह सकते हैं I am completely healthy और a person is completely healthy.
Okay okay. अ, अगर मैं इन तीनों फैक्टर्स की बात करूँ, ये अपने आप में बहुत ही इम्पोर्टेंस रखते हैं, चाहे आपका माइंड है, चाहे बॉडी है, आपका सोल है। ये तीन ऐसे वास्ट सब्जेक्ट्स हैं जिसके अंदर में मैं सबसे आप कोई एक ऐसे हमें टिप्स दे सकते हैं जिसमें इन तीनों का बैलेंस कैसे क्रिएट किया जाए, बिकॉज हेल्थ इज़ समथिंग जो आपको क्रिएट करना होता है खुद ही, ऐसा मुझे लगता है।
Yes,
आपका क्या कहना है?
देखिए, सबसे पहले अगर हम ये समझें, क्योंकि बहुत सारी सीरीज़ हमारे श्रोताओं ने, व्यूअर्स ने देखी है, सुनी है। हेल्थ में सबसे पहले हमें ये देखना है हु एम आई, मैं कौन हूँ, आई एम अ बॉडी और I am a soul. तो दोनों को समझना है, मन, माइंड, बॉडी एंड सोल, तीनों का सामंजस्य जब हम समझ लेते हैं तो हमें मन को और बॉडी को दोनों को बैलेंस करना आ जाता है।
राइट।
और उसमें थोड़ा सा गहराई में जाकर के थोड़ा एनालाइज करें तो we will see that mind and body both have equal and opposite effect on each other.
अच्छा।
अगर मन हमारा परेशान है तो आप देखेंगे उसका इफेक्ट तुरंत बॉडी पे आता है। किसी का बीपी शूटअप होता है, किसी का घबराहट से बीपी लो होना शुरू हो जाता है, मानसिक लेवल पे कोई बात आई तो तुरंत किसी का पेट दर्द शुरू हो जाएगा, किसी को घबराहट होगी, किसी को पैल्पिटेशंस होने लगती हैं, किसी का ब्लड प्रेशर या कोलेस्ट्रॉल, ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं हमारे मानसिक स्तर से जुड़ी हुई हैं।
हम्म। हम्म। ओके।
तो उसका इफेक्ट हमारी बॉडी पे आया। और मान लीजिए मन बिल्कुल काम है, शांत है, सब कुछ ठीक चल रहा है, लेकिन फिजिकल लेवल पे कोई प्रॉब्लम आ गई तो फिजिकली जब हम अनईज होते हैं, अनईजी होते हैं, कुछ डिस ईज आता है, डिस एंड ईज, तभी वो नाम पड़ा डिजीज।
राइट।
तो डिस ईज में जब होते हैं तो उसका भी प्रभाव हमारे मन पे पड़ता है। जब बॉडी में कोई डिजीज है, हम अनईज, अनकंफर्टेबल फील कर रहे हैं at my physical level, we can never sit for meditation और we can never sit comfortably, peacefully, calmly, और हम अपना कोई भी ऑफिशियल वर्क या घर का काम भी बहुत सहज रूप से नहीं कर पाते।
जी।
तो दोनों का एक दूसरे के ऊपर इफेक्ट है, दोनों का इक्वल एंड ऑपोजिट रिएक्शन है, इफेक्ट है, एक दूसरे को वो प्रभावित करते हैं।
जी।
तो हेल्थ का जब हम बात करते हैं तो दोनों आ गए ना, हमें मन और तन दोनों को ही संभालना है। दोनों के सामंजस्य को सामंजस्य को लाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हम इस रियलाइजेशन में रहें that I am a soul, because mind is the faculty of soul.
okay.
And this soul works in accordance and इसके साथ सामंजस्य में काम करती है बॉडी के साथ।
ओके।
तो बॉडी एंड सोल वो दोनों एक दूसरे के बिना अधूरे हैं।
जी।
तो यहाँ पर आकर के हम इस कंसेप्ट को और आगे लेके जा सकते हैं कि मैं एज अ सोल मैं अपनी बॉडी को कैसे स्वस्थ रखूं कि मेरा सारा जीवन बहुत ही खुशियों भरा हो, सुकून से बीते, सुख भरा जीवन हो, ना तो ही मेरा मन मुझे कभी तंग करे, ना मेरा तन मुझे कभी परेशान करे।
ये तो बहुत ही डिफ़िकल्ट लग रहा है सिस्टर, बिकॉज़ <laughs> हम यहाँ पे हेल्थ को संभालने में लगे हुए हैं, आप कह रहे हैं अभी मन को भी संभालना है। <laughs> क्योंकि सच ही बताऊँ, अ, आजकल की जो फास्ट लाइफ हो गई है उसके बीच में हम हेल्थ को ही जगल कर रहे होते हैं डील करने में। एट द सेम टाइम आपने कहा कि अभी सोल को भी ध्यान देना है कि एज अ सोल।
बट uh, जगल नहीं कर रहे हैं, actually we have forgot the health.
Okay.
हम हेल्थ को भूल ही चुके हैं। uh, सुबह से लेके शाम हो जाती है, हमारा सारा ध्यान कहाँ है? Either earning money, we maximum majority people are running after earning money, we are earning our living.
Hmm. ji.
तो उसके पीछे भागते भागते हम कहीं ना कहीं अपने मन और तन दोनों को इग्नोर कर रहे हैं। जब ये दोनों ही इग्नोर हो जाते हैं तो हम we end up our lives in hospitals.
Right.
This is the bitter truth of this human life at present scenario.
ji. जी।
क्योंकि लोगों को अक्सर करके देखा है, अभी रिसेंटली एक दो दिन पहले एक सिचुएशन मेरे सामने आई। There was a young girl, तो she told me कि we were planning to go to a trip, तो सुबह से लेके एक बज गया था, खाने का ही फुर्सत नहीं था, खाने के लिए वक्त ही नहीं था।
हम्म।
अगर खाने बैठते तो काम छूट जाता, और वो सारा दिन, आधा दिन जो शरीर को कुछ चाहिए वो सारा टाइम जब हमने बॉडी को कुछ नहीं दिया, क्योंकि जब हम बॉडी को कुछ खिलाते हैं तो मानसिक रूप से भी भरपूरता आती है, ये चीज़ भी भरती है, उसे भी कुछ मिलता है, उससे एनर्जी उठाता है ब्रेन।
जी।
तो वो दोनों को जब हमने कुछ नहीं दिया and the mind is completely, your brain is completely busy in working, तो you are ignoring your mind, you are ignoring your body.
right. जी।
जब दोनों को इग्नोर कर देंगे तो कहीं ना कहीं उसका लॉस आता है। तो ये हुआ एक situation and for one day admitted, accepted. But when this happens every day, there are people who are working in saloons, who are working in uh, multinational companies, उनका कोई फिक्स टाइम नहीं है, they are just working on computers और वो सब लगे हुए हैं, हार्ड एंड फास्ट वो लगातार चले हुए हैं।
जी।
They they just forget the time कि कब खाना खाना है, लंच, ब्रेकफास्ट, डिनर कैसे कैसे कब लेना है।
जी।
इन चीज़ों को जब हम जब इंसान इग्नोर करता है, वहीं आकर के कहीं ना कहीं हिंड्रेंस पैदा होती है and our health gets hampered.
जी।
तो जब हेल्थ हमारा दाव पे लगता है, फिर हमारा जितना भी पैसा हमने मेहनत करके जोड़ा है वो सारा हेल्थ को बचाने में खर्चने लगता है।
लग जाए। बिल्कुल।
तो from one side we are earning and on other side we are spending it on this body to save the life.
ji.
तो बेहतर है अगर हम फर्स्ट स्टेप ये समझें that I am a soul, I have this beautiful body, परमात्मा का दिया हुआ इतना अनमोल खजाना मेरे पास है कि जब ये शरीर तंदुरुस्त है, ठीक है, तभी तो हम बहुत अच्छे से काम कर पाएंगे।
बिल्कुल।
और अगर ये शरीर ही तंदुरुस्त नहीं होगा, कमाएंगे भी कैसे, ऑफिस भी कैसे जाएंगे? और अगर मजबूरी में भी ऑफिस गए तो आप अपना हार्ट, अपना दिल कभी पुटअप नहीं कर पाएंगे। जब दिल से काम नहीं कर पाएंगे तो जो रिजल्ट मिलना चाहिए आपको आपके प्रोफेशनल लाइफ में वो नहीं मिल पाएगा। फिर उसकी फ्रस्ट्रेशन घर आके अपने रिश्तों पे निकलेगी। तो वो सारी एक चेन चल पड़ती है and people end up their lives और they end up their day by saying this, बस कट रही है ज़िंदगी, मारा मारी चल रही है, कमा रहे हैं, ये करना है, बस कर रहे हैं।
<laughs> हम्म।
तो there is no happiness, there is no contentment and there is no wellbeing, जिसको हम कहें होलिस्टिक वेलबींग ही नहीं है। तो अगर होलिस्टिक वेलबींग के कंसेप्ट को आज हर व्यक्ति समझ ले तो मैं समझती हूँ ये मुश्किल नहीं है, बहुत आसान हो जाएगा। हम अपने आप को हेल्दी रखते हुए जब अपने कार्य करेंगे, हम हमारा एक भी पैसा हमें हेल्थ को बचाने में हॉस्पिटल्स में नहीं लगाना पड़ेगा।
राइट। ये जो आपने बात कही है होलिस्टिक वेलबींग के बारे में, ये या वेलनेस के बारे में, इसके बारे में आप थोड़ा सा बताएंगे अगर, क्योंकि हमें ये जानना है कि इसके जो एक्सप्लेनेशन है उसमें शायद हमारे आंसर्स छुपे हुए हैं, तो मैं जानना चाहती हूँ कि इसका मतलब क्या है।
Holistic means as a whole, means complete, जिसको हम कहते हैं कंप्लीट वेलबींग या complete wellness.
Okay,
This is holistic. And wellness हमने बात करी जब हम तन, मन और आत्मिक आत्मिक रूप पे तीनों ही स्तर पर हेल्दी महसूस कर रहे हैं, वेलनेस उसी को कहा जाएगा।
okay,
और कंप्लीट वेलनेस या होलिस्टिक वेलनेस की जब हम बात करते हैं, उसमें सिर्फ एक फैक्टर नहीं आता। We have social factor, social wellbeing, our emotional and mental wellbeing, our physical wellbeing and spiritual wellbeing.
wow,
तो चारों ही स्तर पर, माना एक चारों ही स्तंभ जो है, चेयर है, इस कुर्सी के भी चार पाँव हैं, तभी ये कुर्सी है और हम उस पर स्टेबिलिटी से बैठे हैं।
जी,
इस कुर्सी का अगर एक भी पाँव ज़रा सा भी छोटा बड़ा होगा तो ये डगमग आएगी और हम कंफर्टेबली इस पे एक क्षण के लिए भी नहीं बैठ सकते। तो अगर चारों ही स्तंभ हमारे शरीर, हमारे जीवन के बैलेंस्ड हों, our social, emotional, mental, physical and spiritual, तो हमारी वेलनेस कंप्लीट है और हम बहुत खुशी खुशी भरा जीवन, सुख भरा जीवन जी सकते हैं। तो इन दैट बहुत कॉम्प्लिकेटेड होकर के सोचने की ज़रूरत नहीं है, बहुत सरलता से, क्योंकि एक चीज़ को अगर हम देखें, कॉम्प्लिकेशंस आर इजी, सरल होना मुश्किल है,
वाओ! <laughs>
सरलता मुश्किल है, कॉम्प्लिकेटेड तो सारी दुनिया है।
हम्म,
आप यहाँ से बाहर निकल जाएं, सुबह से लेके रात हो जाती है। We are living in a complicated world today.
या
Gadgets, the most time occupying and time consuming चीज़ आज छः इंच की हमारे पास है।
हम्म,
The most of the time is being consumed on that.
जी।
कभी किसी को कुछ परेशानी आती है तो वो लग जाते हैं गूगल एंड यूट्यूब पे सर्च करने, so and so stomach disorder है तो क्या करें। There are thousands of videos available, there are thousands of suggestions available. तो करने वाले को ये नहीं समझ में आता मैं करूं क्या।
जी।
There are thousands of things available in the world, लेकिन अगर हम छोटा सा सामंजस्य नेचर के साथ बिठा लें तो wellness is very easy. Because चीज़ों को जितना कॉम्प्लिकेट कर देते हैं, जीवन उतना मुश्किल होता जाता है। जितना उसको सरलता से सोचेंगे और सरलता से ही लेकर के चलेंगे, life becomes easy.
So is it about perception is projection? क्योंकि जब हम कुछ पर्स uh, कुछ सोचते हैं कि चित्र बनाते हैं कि जैसे आपने मुझे ये चारों के बारे में अभी बताया, तो मैं मुझे ऐसा लगा कि इतना सारा कुछ करना है, ओके, तभी ही सब कुछ ठीक होगा। लेकिन I am sure मेरे दर्शक भी इस चीज़ को रिलेट कर रहे हैं, बिकॉज़ uh, एक तो हमें काम करना है, हमें घर का ख्याल रखना है, एज अ वाइफ हमको सौ चीज़ें करनी होती है, as a husband, as a kid हमें बड़ा बनना है, पैसे कमाने हैं, पढ़ना है, फिर बड़े बन के बहुत कुछ करना है।
यस, profession, पढ़ाना, पढ़ना है, एजुकेशन है, yes,
जब हम अ, बूढ़े हो जाएंगे तो हमें अपनी सारी चीज़ों को सौंपना है, बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है जिनके साथ हम जूझ रहे होते हैं।
of course.
लेकिन आपने जो ये इंट्रोड्यूस किया है होलिस्टिक वेलबींग के बारे में, ये मुझे बहुत इंटरेस्टिंग लग रहा है, क्योंकि आपने ये बहुत बड़ी बात कही कि सिंप्लीफाई करना है, और सिंप्लिसिटी इज़ कॉम्प्लिकेटेड और I would say it's difficult. तो इस सिंप्लिसिटी को हम कैसे ईजी अपनी लाइफ में बना सके हैं?
The very first thing, जैसे हमने, हाँ, आपने भी कहा और हम सभी दर्शक भी हमारे इस चीज़ को समझ रहे होंगे, जैसे ही बच्चा छोटा होता है, पैदा होता है, बड़ा होता है, सबसे पहली कॉम्प्लिकेशंस क्या आती है, that is education system.
True.
Parents के लिए भी, बच्चे के लिए भी। अच्छा, बच्चे के लिए तो बहुत नई चीज़ है, वो सोचेगा आप पता नहीं मेरे साथ क्या होने वाला है। <laughs> एंड पेरेंट्स के लिए बहुत बड़ा क्वेश्चन होता है finding a best school for the schooling, बढ़िया से बढ़िया एजुकेशन देना चाहते हैं बच्चे को, तो वहीं से कॉम्प्लिकेशंस लाइफ की शुरू हो जाती हैं।
cool. हम्म,
फिर marks and our test, house tests and everything चलता रहता है लाइफ लॉन्ग।
जी।
कम से कम आई आई थिंक ट्वेंटी ट्वेंटी टूज या ट्वेंटी फाइव तक, उस एज तक हमारी एजुकेशन चली जाती है।
जी।
लेकिन उस एजुकेशन के दौरान अगर हमारे दर्शक, हम सभी इस चीज़ पर थोड़ा सा गौर करें, हम शरीर लेके पैदा हुए हैं, आत्मा इस बॉडी को लेकर के पैदा होती है। तो अगर बचपन से ही इस शरीर की नॉलेज हमें मिल जाए कि इसे कैसे स्वस्थ रखना है, डोंट यू थिंक आज इस एज में आके जो हम बात कर रहे हैं, जब ये बातें स्वाभाविक तरीके से, नेचुरल तरीके से एक छोटे बच्चे की नेचर में ढल जाएंगी, उसे कुछ मुश्किल ही नहीं लगेगा बड़े होने तक।
ट्रू।
छोटेपन में ही समझ आ गया I am a soul, छोटेपन में ही समझ आ गया आई हैव दिस बॉडी, ये पांच तत्व की बनी हुई बॉडी है और इस बॉडी को मुझे कैसे संभालना है, ये अगर छोटे बच्चे को ही पता लगना शुरू हो जाए तो जब तक वो फाइव सिक्स इयर्स और से टेन इयर्स का भी होगा ना, जब तक उस एज ग्रुप में वो आएगा तब तक उसको बहुत सी बातें समझ आ चुकी होंगी। जब वो और बड़ा होगा, अपनी टीन एज में होगा, वो चीज़ें उसकी आदत बन चुकी होंगी, हेल्दी हैबिट्स, वो हेल्दी हैबिट्स बन चुकी होंगी।
या
क्योंकि वो चीज़ें हमारे अनफॉर्चुनेटली एजुकेशन सिस्टम में नहीं रही because of various reasons, we can't, मतलब we don't need to discuss that, लेकिन बहुत सारे रीजंस की वजह से आज हमारे एजुकेशन सिस्टम में जो चीज़ें नहीं रही हैं, उसी मानसिकता से हमने सोचा कि हमारे Zindgi bane asan के थ्रू हम बहुत से परिवारों को और बच्चों को वो हेल्थ की नॉलेज यहाँ से दे सकते हैं कि वो छोटेपन से ही अगर सीख जाएं तो उनकी सारी लाइफ बहुत आसान हो जाएगी।
या राइट,
क्योंकि छोटेपन से जो आदतें पड़ गई होती हैं, अच्छी या बुरी दोनों, वो कहीं ना कहीं लाइफ लॉन्ग हमारे साथ चलती हैं।
true,
In our thirties and forties में आकर के जब कुछ नई चीज़ें पता चलती हैं तो व्यक्ति एक तो ये रिग्रेट करता है, अच्छा इतने साल तो ऐसे ही बिता दिए, काश पहले पता चल गया होता, राइट।
true, true, true.
और कहीं पर वो ऐसे मोड़ पे खड़ा होता है जहाँ पे कोई ना कोई डिजीज़ उसको तंग कर रही होती है बॉडी में, या फिर मेंटल लेवल पर लोग इतने डिस्टर्ब्ड और कंफ्यूज्ड हो जाते हैं कि वो अपने आप को संभाल नहीं पाते, and then they search to going for some meditation retreats, या they search to go for some solitude में जाके बैठना, कहीं ऐसी जगहों पर जाके टाइम स्पेंड करना कि कहीं पीस मिल जाए, शांति मिल जाए।
हम्म।
लेकिन अगर छोटेपन से वो चीज़ें समझ में आ जाएं तो मैं समझती हूँ कि हमारा सारा टाइम सेव भी होगा और सारी लाइफ भी बहुत इजीली हेल्दी होकर के हम चलते रहेंगे। एटलीस्ट जो हम डॉक्टर्स के पास जा कर के या मेडिसिन्स खा खा कर जो पूरा ज़िंदगी बिता देते हैं, भागते भी रहते हैं, मेडिसिन्स भी खाते रहते हैं, we keep on earning, we keep on spending,
और मेडिसिन्स के साइड इफ़ेक्ट्स तो है ही।
और साइड इफ़ेक्ट्स भी हैं। Whenever are, we are giving some medicine to our to this body, तो बहुत सारे उथल पुथल मचाती है अंदर जाके, मानसिक लेवल पर भी और फिजिकल लेवल पर भी।
या जी, सही बात है।
तो इसलिए बचपन से अगर नरिश कर दिया जाए तो उसके लिए ज़रूरी है कि पेरेंट्स भी समझें।
बिल्कुल।
जो पेरेंट्स आज हमें सुनेंगे वो छोटेपन से अपने बच्चों को वो हैबिट्स देना शुरू कर दें।
बिल्कुल।
और उसमें हमें आ, मैं समझती हूँ आज की मॉडर्न दुनिया में कोई पेरेंट अगर ये सवाल उठाए कि ये जो हम बातें करने जा रहे हैं अपने आने वाली सीरीज़ में, तो ये कहीं पुरानी बातें तो नहीं हैं। वहाँ पे एक बात है समझने की, शरीर नया या पुराना नहीं होता है। आज से 200-300 इयर्स अगो आल्सो जो लोग थे उनके पास भी ऐसा ही शरीर था, ऐसा ही पांच तत्व का शरीर था।
बिल्कुल।
वो लोग स्वस्थ थे और हम लोग मॉडर्निटी में आकर के भी अस्वस्थ हैं। इसका कारण हमें सोचना चाहिए।
बिल्कुल। सिस्टर, इसमें जो एक बात आपने कही कि हेल्थ, ये वर्ड हम बार बार यूज़ कर रहे हैं, क्या हेल्थ भी एक एटीट्यूड है, हेल्दी रहना? क्योंकि एक एटीट्यूड लेकर के हम लाइफ जी रहे होते हैं कि चलो चल रही है, चलो जैसा है, हम जब तक भगवान जहाँ तक चलाए चलते रहेंगे, भले हम क्रॉल करके जा रहे हैं, भले हम दौड़ के जा रहे हैं, हम जैसे भी जा रहे हैं, लेकिन हम ज़िंदगी के लिए आगे बढ़ रहे हैं।
Yes. yes.
तो आपके हिसाब से हेल्दी रहना भी एक एटीट्यूड है?
Yes, of course it's an attitude. पूरी मानसिकता है।
ओके।
हेल्दी रहना एक मानसिकता है। बीमारियां आज लोगों के मन में घर कर गई हैं।
okay.
कहीं ना कहीं बीमारियों को हमने नेचुरल बना लिया है कि डायबिटीज, शुगर, कोलेस्ट्रॉल, बीपी, ये सब तो कॉमन है, हर किसी को है। तो हमें लगता ही नहीं है कि हम मतलब कोई नई नई चीज़ है, हमें लगता है ये तो हर किसी को है।
जी। एग्जैक्टली। क्योंकि जो हेल्दी लोग होते हैं उनको फॉलो करने वाले बहुत कम लोग होते हैं कंपैरेटिवली, लेकिन अनहेल्दी लोगों की पूरी लाइन है, तो वो भी एटीट्यूड से रिलेटेड है मुझे लगता है।
यस, पूरी लाइन है, वो एटीट्यूड है।
बिल्कुल।
क्योंकि हम लेके चलते हैं जैसे आ, सब मैनी सिटीज आर देयर जहाँ पे मुझे लगता है मतलब एक थोड़ा सा ऑन अ लाइटर मोड भी हम कह सकते हैं भी इतनी पॉपुलेशन नहीं है जितने हॉस्पिटल्स बढ़ गए हैं, है ना?
राइट, ट्रू ट्रू ट्रू.
तो ऑन that thing मतलब अगर हम सोचें तो वो मानसिकता एक ऐसी है कि ज़रा सा कुछ हो जाए वी रश टू हॉस्पिटल, ज़रा सा कुछ हो जाए we rush to doctors.
Hmm hmm.
We don't know how to stay healthy, we no more we know this how to stay a healthy, how to live a healthy life.
क्योंकि सिस्टर हम थोड़े डर गए हैं ना, क्योंकि जो सिचुएशंस आसपास अभी हमने थोड़े दिनों पहले तक देखी, हम डरे हुए हैं, तो डरे हुए व्यक्ति को ऐसा लगता है कि कुछ गलत ना हो जाए, इसके लिए हम सीधा डॉक्टर के पास जाएंगे।
हाँ,
तो
जब हम डरते हैं तो उल्टा गलत होता है।
Okay,
When we are calm, we are at peace, nothing wrong happens. When I know how to stay healthy, when I know how to keep myself fit mentally and physically both, तो हम कभी डरेंगे नहीं।
okay,
डर कहाँ पैदा होता है? When there is lack of knowledge, lack information है बट information गलत भी हो सकती है। When there is lack of knowledge, the true knowledge, वहां पे आकर के गड़बड़ होती है और हमारे अंदर डर पैदा होता है।
hmm, ओके,
डर कहाँ पैदा होगा? एक माँ है, उसको पता है कि घर में फ्रिज है और उस फ्रिज में रखा हुआ सामान सेफ है।
और एक बच्चा है घर में, उसको नहीं पता फ्रिज के पीछे हाथ लगाना है आगे किधर, वो अनजान है बच्चा। हमें पता है हम बड़े हैं, घर में माँ है, वो हमेशा फ्रंट डोर ओपन करेगी, उसमें से चीज़ें निकालेगी, यूज़ करेगी, रखेगी। छोटा बच्चा है वो तो कहीं भी टच कर सकता है, लैक ऑफ नॉलेज ना।
राइट।
तो बच्चे को हम ऐसी चीज़ों के गैजेट्स के पास, ऐसी इलेक्ट्रॉनिक्स के पास नहीं जाने देते। वी प्रोटेक्ट देम कि कहीं इधर उधर हाथ ना लगा दें, इलेक्ट्रिसिटी को हाथ ना लगा दें, वायर्स को हाथ ना लगा दें।
हम्म। जी।
तो this is the way when we know and understand the five elements of this body. हमें जब समझ आ जाता है कि इस बॉडी को कैसे संभालना है, कौन से प्रिंसिपल्स पे ये बॉडी ठीक ठीक चलती है, तो वो चीज़ें जब आती हैं तो हम डर ही नहीं सकते।
हम्म। जी।
और जब डरेंगे नहीं, हम कहीं अननेसेसरीली कहीं भागेंगे नहीं, तो हमारे हार्मोनल इम्बैलेंसेस, हमारा ब्लड प्रेशर शूट अप होना, कभी नीचे चले जाना, ये चीज़ें भी नहीं आएंगी।
बिल्कुल। सिस्टर, इसमें तो मुझे एक चीज़ ज़रूर समझ में आ गई है अभी कि आपने कहा है कि हेल्थ को अगर आपको प्रायोरिटी रखना है तो उसके लिए एक सर्टन एटीट्यूड की ज़रूरत है। अभी पॉजिटिव एटीट्यूड ये कैसे किया जाए?
Positive attitude comes with understanding.
Okay।
जब हम हर बात को समझने लगते हैं और एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप होती है, विजडम वो अंदर से डेवलप होती है।
जी।
It comes with time. Sometimes people are born with great wisdom.
जी।
समझ, वो जो समझ है ज़िंदगी में, जिसे हम विवेक कहते हैं, समझ कहते हैं, विजडम है, जब वो आपके अंदर डेवलप होती है, you you understand things naturally.
जी।
आप गलत चीज़ों को अपने आप से दूर कर देंगे and you will adopt everything positive in your life.
Wow sister, ये बहुत ही अमेजिंग एपिसोड रहा है। मैंने तो बहुत कुछ सीखा आपसे, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि आपने इतनी छोटी उम्र में इतना कुछ जान लिया है, इतना कुछ एक्सप्लोर किया है और आपके साथ स्पिरिचुअल वर्ल्ड की भी झुकाव है। आई थिंक आपसे हम बहुत कुछ सीखेंगे इस सीरीज़ में and all thanks to you for your valuable time.
Thank you.
Thank you so much for coming in our show sister. Om Shanti.
Om Shanti.
दोस्तों, आज हमने जाना कि हमारी लाइफ में जो सबसे सिंपल चीज़ है वो है कि आप क्या सोचते हैं और किस तरह की आप लाइफ जीते हैं। होलिस्टिक वेलबींग के बारे में जो हमने बात की कि किस तरह से आपका जो हेल्थ है वो सभी चीज़ों से कनेक्टेड है, चाहे आपके चाहे आपकी बॉडी है, चाहे आपका सोल है, चाहे आपका माइंड है। इन तीनों का सामंजस्य जब होगा तो आप महसूस करेंगे कि आपकी ज़िंदगी में खुशियों की बहार होगी और वो खुशियाँ आपको हमेशा हेल्दी रखेगी। अगले एपिसोड में आपसे फिर मिलेंगे आपके ही शो में Zindgi bane asan. ओम शांति।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें Zindgi bane asan, Brahma Kumaris Godlywood studio, Shantivan, Abu road. Call eight zero nine four nine one three four eight seven.